नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल मेड फॉर टेक में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं एक ऐसे Keyboard की जो कि काफ़ी क्लासी लुक के साथ आता है। अगर आप एक गेमर हैं, अगर आप एक एडिटर हैं या फिर नॉर्मल वर्क में भी अगर आप कंप्यूटर का यूज़ करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फिट होने वाला है। तो मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर जो ये Keyboard है मेरे पास, ये Durgod की तरफ से आता है, इसके बारे में, और इसमें बहुत सारे फीचर हैं, इसके बॉक्स के ऊपर भी सारे फीचर वगैरह सब मेंशन है। तो अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, देखते हैं इसके अंदर आपको क्या कुछ खास देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों अनबॉक्सिंग कर लेते हैं यहाँ पे वायरलेस Mechanical Keyboard की, जो कि Durgod की तरफ से आता है। यहाँ पर ब्रांडिंग आप देख सकते हैं और इसका मॉडल नंबर यहाँ पर आपका लिखा हुआ है K620W कोरोना। तो ये यहाँ पर इसका मॉडल है और आप देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर यहाँ पे Keyboard की जो है एक तरह से फ़ोटो लगा के रखा हुआ है तस्वीर। तो यही चीज़ आपको सेम बॉक्स के अंदर भी देखने को मिलने वाली है, जो कि अभी मैं आपको बॉक्स ओपन करके दिखाऊंगा। यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है hot swappable और उसके अलावा यहाँ पर इस तरीके के फंक्शन यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो चलिए अब यहाँ पर बॉक्स को हम ओपन कर लेते हैं और बॉक्स को ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या फीचर मिलते हैं। तो बॉक्स को मैं यहाँ पे ओपन कर ले रहा हूँ। जैसे ही हम बॉक्स को ओपन करते हैं तो दोस्तों इस तरह का कुछ बॉक्स आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है, जिसमें आपको Durgod की ब्रांडिंग ऊपर मिल जाती है। उसके अलावा यहाँ पर thank you for choosing Durgod इस तरीके का एक thank you message मिल जाता है। और अगर हम बॉक्स को यहाँ पर आप ओपन कर लें तो देखते हैं कि आपको बॉक्स के अंदर क्या चीज़ें मिलती है Keyboard के साथ। तो ये बॉक्स जैसे ही हमने ओपन किया तो कुछ इस तरीके के सेटअप के साथ आपको ये बॉक्स देखने को मिलता है। बॉक्स के अंदर आपको सिंपली Keyboard मिल जाता है, सेफ्टी के लिए साइड में कुशन्स लगे हुए हैं और एक यूजर मैनुअल। यूजर मैनुअल की अगर बात करें तो यहाँ पर चाइनीज़ लैंग्वेज में आपको जो है सारे फंक्शन देखने को मिल जाते हैं। और अगर बैक करें तो यहाँ पर आपको इंग्लिश में भी आपको सारे फीचर्स किस तरीके से कैसे क्या है सब मिल जाएगा। आप इसको पढ़ के इसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता ज़्यादा लोग इसको पढ़ते हैं। तो इसको अगर हम साइड में रख दें और अपने मेन कंटेंट पर आ जाएँ Keyboard, तो Keyboard को हम निकाल लेते हैं। तो Keyboard को अगर हम यहाँ पर निकाल लें तो आप देख सकते हैं काफ़ी सेफ्टी के साथ इसको यहाँ पर बॉक्स के अंदर पैक किया गया है। ये दो कुशन्स रखे हुए हैं इसके अंदर, तो ये कुशन्स भी हम यहाँ पर निकाल के किनारे फेंक देते हैं। कुशन्स निकाल लिया तो कुछ ये आपको इस तरीके का Keyboard बॉक्स के अंदर मिल जाता है, काफ़ी अच्छे से पैक्ड है। तो यहाँ पर ये Keyboard को भी हम रख लेते हैं अभी फ़िलहाल के लिए साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या मिलता है। तो यहाँ पर बॉक्स के अंदर अगर हम देखें और कंटेंट कौन से हैं तो इस तरीके से इसको ओपन कर लेते हैं, ये भी हटा दें। तो इसको अगर हम ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे और भी आपको बॉक्स के अंदर कंटेंट देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको सबसे पहले पुड़िया मिल जाती है सिलिका जेल की, तो इसको भी हम यहाँ पे ऊपर रख लेते हैं अभी। उसके अलावा यहाँ पर आपको जो है एक स्ट्रैप देखने को मिल जाता है जो कि आपके Durgod की ब्रांडिंग के साथ आता है। तो वायर वगैरह इसमें आप मैनेज कर सकते हो अच्छे से, इधर उधर उलझेंगे नहीं आपके वायर। और ये आपका यहाँ पर मिल जाता है एक डोंगल या एक अडाप्टर आप इसको कह सकते हो, जिसके अंदर आपको जो है USB Type C और उसके अलावा अगर इसको बैक कर लें तो यहाँ पे USB Type A आपको देखने को मिल जाता है। ये अडाप्टर इसके साथ मिलता है जो कि काफ़ी प्रीमियम लुक के साथ आता है। Durgod की ब्रांडिंग भी इसके ऊपर आपको देखने को मिल जाती है। ये भी आपको इसके अंदर मिलता है।
आपको यहाँ पर डेढ़ मीटर लंबा एक वायर भी मिल जाता है। तो ये जो आपका डेढ़ मीटर का वायर है, type C to type A USB आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है, जो आप अपने कंप्यूटर के साथ जोड़ सकते हो और Keyboard चार्ज करोगे तो काफ़ी काम आएगा। डेढ़ मीटर का आपको ये वायर भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको कुछ ऐसे टूल्स भी देखने को मिल जाते हैं जो कि Keyboard से आपको की, की को रिमूव करने में काफ़ी हेल्प करेंगे। अगर साफ़ सफाई आपको करना हो तो आप की को निकाल सकते हो, या फिर की अगर आपको रिप्लेस करना हो तो ये आपको टूल्स काफ़ी इसमें हेल्प करने वाले हैं। तो बॉक्स के अंदर आपको कुल मिला के ये कंटेंट देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर अगर हम अब Keyboard को ओपन कर लेते हैं, इसके ऊपर Keyboard की सेफ्टी के लिए आपको एक कवर इस तरीके का मिल जाता है और उसके अलावा यहाँ पर पॉलिथीन है। पॉलिथीन को रिमूव करके अब यहाँ पर हम Keyboard को इससे मुक्त करा लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपको कुछ Keyboard देखने को मिल जाता है और इस Keyboard के अंदर खासियत ये है कि इसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। तो डिज़ाइनिंग की अगर बात करें तो काफ़ी अच्छी डिज़ाइनिंग है और करीब इसका वजन एक केजी के आसपास आपको देखने को मिल जाता है। इसके अंदर काफ़ी अच्छी तरीके से सारी कीज़ मैनेज की हुई हैं और अगर साइड में देख लें तो यहाँ पे एक ब्लैक स्ट्रैप इसकी डिज़ाइनिंग में आपको देखने को मिल जाता है। बैक में अगर हम Keyboard के आते हैं तो यहाँ पे Durgod की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाती है और उसके अलावा यहाँ पर आपको साइड में स्टैंड देखने को मिल जाते हैं जिनको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। इस तरीके से दोनों तरफ आपको मिल जाते हैं। तो इसमें अगर आप बात करें डिज़ाइन में नीचे साइड में तो आपको यहाँ पर एक स्लाइडर भी इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसको स्लाइड करते हैं तो यहाँ पर आपको देखिए नीचे ही यहाँ पर आपको एक अडाप्टर देखने को मिल जाता है यूएसबी टाइप ए का। तो ये भी यहाँ पर हिडन तौर पे रखा हुआ है, मतलब इसके खोने के कहीं कोई चांसेस नहीं है। आप इसको यहाँ पर वापस इस तरीके से रख के आप यहाँ पर इसको जो है बंद कर देंगे स्लाइड करके, तो ये इसके अंदर सेफली रह जाएगा, कभी खोएगा भी नहीं। तो दोस्तों ये जो टूल्स आपको मिले थे इसका क्या यूज़ है ये भी मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। जैसे मान लीजिए आपको कभी की आपको रिप्लेस करना हो तो आप की भी आसानी से इनके माध्यम से रिप्लेस कर सकते हो, जो आपको अदर किसी भी Keyboard में देखने को नहीं मिलता है। तो जैसे सपोज that मैं अभी आपको यहाँ पर एक की रिमूव करके दिखा देता हूँ। तो ये टूल आपका इस तरीके से की रिमूव करने में आपको काफ़ी हेल्प करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसकी कैप निकाल ली है और पास से आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए इस तरीके से आपका नीचे से कुछ ये बिल्ड है, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। अलग-अलग की पीसीबी के अंदर अलग-अलग तरीके से जुड़ी हुई है, लगी हुई है, अलग मैकेनिज्म उसका है। इसी वजह से आप इसको अपने हिसाब से जो है एडजस्ट कर सकते हो। और उसके अलावा अगर आप यहाँ पर ये वाली जो है टूल को यूज़ करते हैं तो आप इसको भी आसानी से निकाल सकते हो। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे इसको निकाल सकते हो। तो आपको यहाँ पर सिंपली इस तरीके से इसको एडजस्ट करना है और आप इसको भी रिमूव कर सकते हो। तो देखिए मैंने इसको भी यहाँ पे रिमूव कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। तो कभी भी अगर आपको लगता है कि ये चीज़ बटन आपका ख़राब हो गया है नीचे से, तो आप इस तरीके से यहाँ से इसको भी इस टूल की हेल्प से जो है रिमूव कर सकते हो और इसकी जगह पे आप नए कीज़ ला के इसमें लगा सकते हो। तो इसको निकालना भी आसान है और उसके हिसाब से इसको लगाना भी काफ़ी यहाँ पर आसान है। तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इस प्रोडक्ट के अंदर आपको देखने को मिल जाती है। तो वापस इसको यहाँ पर हम फिक्स कर देते हैं। सिंपली इसको इस तरीके से यहाँ पर अंदर डालिए और और ऐसे प्रेस कर दीजिए तो ये अपनी जगह पे देखिए यहाँ पर फिक्स हो गया। और उसके अलावा यहाँ पर जो इसका कैप मैंने निकाला था वो कैप भी मैं लगा देता हूँ वापस से। ये कैप इस तरीके से यहाँ पर आप लगा दीजिए तो ये देखिए कैप भी यहाँ पर फिक्स हो गया। और जब आपका वर्क ना हो, काम आपका ख़त्म हो गया हो, तो इसके साथ आपको यहाँ पर ये कवर मिल जाता है जिसको यहाँ पर रख सकते हैं, तो आपका यहाँ पर ये सेफ़ हो जाता है। इसके ऊपर कोई भी पानी वानी वगैरह, चाय वाय वगैरह ऐसी चीज़ें जो गिर जाती है आमतौर पर वो सब चीज़ें इस पर नहीं होंगी, धूल मिट्टी से भी ये काफ़ी बचेगा। तो कस्टमाइजेबल ऑप्शन इसके अंदर है कि इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने हिसाब से। उसके अलावा भी इसमें बहुत सारे फंक्शन आपको देखने को मिल जाते हैं बैकलाइटिंग के। तो आपको यहाँ पर USB Type C के लिए आपको पोर्ट मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पर बैकलाइटिंग ऑन ऑफ करने के लिए एक की अलग से देखने को मिल जाती है। तो इसकी डिज़ाइनिंग मुझे काफ़ी प्रीमियम लगी, काफ़ी अच्छी लगी। और इसकी डिज़ाइनिंग कुछ पुराने समय के जो Keyboard आते थे उससे मिलती जुलती है। सन 1980 या उन्नीस सौ नवासी के समय पे जब नया नया कंप्यूटर सिस्टम शुरू हुआ था तो कुछ ऐसा ही Keyboard उस समय पे जो है आपको उस समय के सिस्टम के साथ देखने को मिलता था। तो कुल कह सकते हैं कि रेट्रो स्टाइल का आपको ये Keyboard देखने को मिल जाता है। इसमें ओवरऑल अगर हम बात करें कीज़ की तो यहाँ पर आपको 87 की देखने को मिलती है। इसका एक और मॉडल आता है जिसमें आपको इससे ज़्यादा भी कीज़ देखने को मिल सकती है। उसके अलावा अगर यहाँ पर बात करें इसकी पोलिंग रेट की तो 1000 हर्ट्ज़ की पोलिंग रेट इसके अंदर आपको देखने को मिल जाती है। और बैटरी की अगर बात करें जो कि खास इंपॉर्टेंट चीज़ होके आती है, तो यहाँ पर बैटरी ऐसी कंडीशन है इसकी कि अगर आप इसको तीन घंटे चार्ज करेंगे इस Keyboard को तो ये आपको 360 डे का बैकअप आपको देखने को इसमें मिल जाता है। यानी कि अगर आप तीन घंटे चार्ज करेंगे तो पूरे साल आपको इसको चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये ये भी निर्भर करता है कि आप इसका कैसा यूज़ करते हो या कितनी देर आपका यूज़ करते हो, तो थोड़ा बहुत उसका दाएं बाएं होगा, मगर आपको ये अच्छा खासा बैटरी बैकअप यहाँ पर दे देता है। तो काफ़ी आप टाइपिंग करेंगे तो काफ़ी स्मूथ फील होगी। फीचर्स की अगर हम बात करें तो फीचर्स भी इसमें आपको काफ़ी देखने को मिलते हैं, काफ़ी फंक्शन देखने को मिलते हैं, जो कि यहाँ पर अलग से जो आपको डेडिकेटेड फंक्शन की दी हुई है उसको प्रेस करके आप यहाँ पे अलग-अलग फंक्शन इसके यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस Keyboard में बैकलाइटिंग के लिए भी बहुत ही अच्छा आपको फंक्शन दिया गया है जो कि आपको यहाँ पे ऑपरेट करने के लिए मदद करता है इसका ज्यूस सॉफ्टवेयर। तो अभी आपको मैं यहाँ पे लाइट बंद करके दिखाता हूँ कि इसकी बैकलाइटिंग कैसे काम करती है अगर आप इसको अंधेरे में यूज़ करते हो तो। यहाँ पर जो इसकी साइड में की दी गई है उससे बैकलाइटिंग इसकी ऑन करते हैं तो ये देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर इसकी फंक्शन की जो दी हुई है अगर इसको आप प्रेस करते हैं और प्रिंट स्क्रीन की को अगर आप यहाँ पर प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से कुछ इसकी बैकलाइटिंग चेंज हो जाती है और ये इस तरीके से कुछ जलना बुझना शुरू हो जाती हैं। अगर आप फिर से इसको चेंज करना चाहते हो इस मोड को तो एक बार फिर से फंक्शन की दबा के आप प्रिंट स्क्रीन दबाएंगे तो आप देख सकते हैं जैसे मैं की को प्रेस कर रहा हूँ इस तरीके से एक तरीके से वेब टाइप का आपको देखने को मिल रहा है, कोई भी मैं की यहाँ पर प्रेस करता हूँ तो, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। फिर से फंक्शन की दबा के हम यहाँ पर प्रिंट स्क्रीन दबाएंगे और ये एक मोड हुआ, ये एक सेकेंड मोड हो गया जिसमें ऑलवेज ऑन रहेगी। उसके अलावा फिर से दबाएंगे तो यहाँ पर आप इस तरीके से देख पाएंगे कि चलता हुआ। फिर से आप यहाँ पर एक बार इसको प्रेस करेंगे तो ये आपका ग्लो करेगा, डाउन होगा, ग्लो करेगा, डाउन करेगा, इस तरीके से आपका होगा। फिर से एक बार प्रेस करेंगे तो कुछ इस तरीके से की आपकी यहाँ पर प्रॉपर वर्क करती है, आपको दिखाएगी।
फिर से एक बार प्रेस कर देते हैं यहाँ पर, तो जो भी की हम यहाँ पर दबाएंगे उसके लिए नीचे की लाइट जलेगी। जैसे बी दबाते हैं बी, एन दबाते हैं एन, यहाँ पर जो भी की हम दबाएंगे उसकी लाइट यहाँ पर जलेगी, ठीक है। उसके अलावा फिर से हम एक बार इसको प्रेस करते हैं, तब आप देख सकते हैं कि एक रो जो भी मैं यूज़ कर रहा हूँ लाइट इस तरीके से प्रॉपर वर्क कर रही है। तो बहुत अच्छे फीचर फंक्शन के साथ आता है और अपने हिसाब से आप यहाँ पर लाइटिंग जैसी इसकी चाहते हो रख सकते हो, देख सकते हैं आप। और एक चीज़ और भी है इसके अंदर, तो यहाँ पर जो ये फंक्शन आप देख रहे हो, इसमें अगर आप चाहते हो कि लाइट की स्पीड जो है कम ज़्यादा करना, तो फंक्शन की दबा के यहाँ पर आप जो है इसकी लाइट की स्पीड कम ज़्यादा भी कर सकते हो। फंक्शन की को दबा के आप इस तरीके से आप इसको दबाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आप काफ़ी इसकी लाइटिंग डाउन हो गई है। यहाँ पे फंक्शन की दबा के नीचे की एरो की मैंने दबाई तो हो गई, फिर ऐसे करते हैं तो ये तेज़ हो गई। तो ये आप फंक्शन एक कर सकते हो। तो दोस्तों बैक लाइटिंग फंक्शन के बाद मैं आपको यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ कि इसकी कीज़ के नीचे आपको और कौन-कौन से फंक्शन देखने को मिल जाते हैं। तो जैसे कि आप देखिए क्यू के नीचे आपको ब्लूटूथ को ऑन ऑफ करने के लिए भी आपको की दिख जाती है, जिसके अंदर आपको जो है दो मोड ब्लूटूथ के भी मिल जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पर जो है वायरलेस अगर आप इसको कनेक्टिविटी करना चाहते हो तो ई के नीचे आपको यहाँ पर फीचर मिल जाता है और आर के नीचे आपको यूएसबी connectivity के लिए ऑप्शन मिल जाता है। उसके अलावा इसके यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं इस तरीके से, तो यहाँ पर भी आपको जो है एक डिस्प्ले टाइप का मिल जाता है। इसमें आपको लाइट के थ्रू से पता चल जाएगा कनेक्टिविटी के बारे में। अगर वायरलेसली कनेक्ट है तो ये लाइट जलेगी, ब्लूटूथ के थ्रू तो ये लाइट जलेगी, यूएसबी के थ्रू तो ये वाली लाइट जलेगी आपका। तो ये भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके बहुत सारे इसमें फीचर ही फीचर हैं, क्या मैं बोलूँ इसके बारे में, जब आप यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा।
तो दोस्तों आपको सबसे पहले मैं यहाँ पर ये Keyboard अपने इस छोटे से जियो लैपटॉप के साथ जो है कनेक्ट करके दिखाऊंगा ब्लूटूथ के माध्यम से। तो यहाँ पे ब्लूटूथ का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा ऊपर छोटा सा, इसको मैं क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर ब्लूटूथ को ऑन कर ले रहा हूँ। तो जैसे ब्लूटूथ को टर्न ऑन करते हैं कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको K620W corona इस Keyboard का जो है नाम लिख के आ गया है। तो इसको यहाँ पर हम कनेक्ट कर लेते हैं, तो कनेक्ट हो गया है सिंपली। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना नाम टाइप कर लीजिए या फिर आप कुछ और भी टाइप कर सकते हो जो आपका मर्ज़ी हो। बहुत स्मूथली यहाँ पर रन करता है और Keyboard काफ़ी अच्छा लगता है और साउंड भी काफ़ी अच्छा आता है। देखें आप किसी भी तरीके का कुछ भी आप ईज़िली यहाँ पर टाइप कर सकते हो। तो इस तरीके से इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हो और आप यहाँ पर इसको जो है वायरलेसली भी कनेक्ट कर सकते हो बहुत ईजिली। काफ़ी अच्छा वर्क करता है, काफ़ी बढ़िया Keyboard है। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पर ये Keyboard परचेस करना है तो इसकी प्राइसिंग की अगर बात करें ये आपको $216 का पड़ जाता है। और अगर यहाँ पर इसको हम इंडियन करेंसी के अंदर कन्वर्ट करके अगर बात करें आईएनआर में तो आपको करीब ये 17,000 के आसपास पड़ जाता है। और इस मॉडल का नाम यहाँ पर K620W है, तो आप इसको ऑनलाइन परचेज कर सकते हो। Description बॉक्स में इसका मैंने परचेस लिंक दे रखा है, आप वहाँ से जाकर इसको खरीद सकते हो। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर इसी तरह के वीडियो अगर आप और देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप वापस फिर से इस चैनल पर आइएगा। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे फिर से किसी नए वीडियो में। इजाज़त दीजिए, वंदे मातरम, जय हिंद।